Hello everyone, welcome to CUET Adda247। My name is Aman Mehta और आज हम बात करने वाले हैं आपके एग्जाम cuet 2024 की, जो आपका हाइब्रिड मोड में जा चुका है, यानी ऑनलाइन भी होगा और ऑफलाइन भी होगा। तो आपके मन में बहुत सारे डाउट्स होंगे, कंफ्यूजन होगी, क्वेश्चंस होंगे, तो उनके बारे में आज हम बात करेंगे कि कौन सा एग्जाम मुश्किल होगा, ऑनलाइन या ऑफलाइन, और क्या-क्या चेंजेस हो सकते हैं। तो चलिए एंड तक बने रहिए, बहुत सारे पैरामीटर्स को हम चेक करेंगे जो आपको बताएंगे कि हाँ यहाँ पे एग्जाम मुश्किल होगा या नहीं होगा, या फिर कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं एग्जाम पैटर्न की। तो एग्जाम पैटर्न की बात करते हैं तो हो सकता है भाई आप लोगों ने ऑब्वियसली क्या लैंग्वेज ली होगी, लैंग्वेज होगी, आपके पास कोई डोमेन होगा, या फिर आपने जनरल टेस्ट भी देना होगा, जीटी, ठीक है, आपको जनरल टेस्ट भी देना होगा। अगर मैं आपसे बात करता हूं लैंग्वेजेस की, लैंग्वेज की बात अगर हम करते हैं तो लैंग्वेज का और डोमेन का अगर मैं बोलूं तो आपको 40 क्वेश्चंस करने हैं आउट ऑफ 50, ठीक है, चाहे ऑनलाइन हो या फिर ऑफलाइन हो, पैटर्न में कोई चेंज नहीं है, ठीक है। 5 नंबर का ही क्वेश्चन आएगा एक, नेगेटिव मार्किंग दोनों में बराबर होने ही वाली है, यानी 1 माइनस हो जाएगा अगर आपने कोई क्वेश्चन गलत किया, यानी नेगेटिव मार्किंग है, ओके। और थियरी जितने भी, थियोरेटिकल जितने भी आपके एग्जाम होंगे उनके लिए आपको 45 मिनट्स मिलेंगे, और जो न्यूमेरिकल एग्जाम होंगे उनके लिए आपको न्यूमेरिकल आपको 60 मिनट्स मिलने वाले हैं, ठीक है। जीटी के लिए भी आपको इतना ही टाइम मिलेगा, और साथ में आपको जीटी में 50 क्वेश्चंस करने होंगे आउट ऑफ 60। तो पैटर्न सबका सेम होने वाला है। तो पैटर्न के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो भी कोई डिफरेंस नहीं दिखाई देता, तो इसका मतलब है एग्जाम आपका इस पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो मुश्किल नहीं होगा, मतलब इक्वल होगा, जैसा भी आएगा ऑनलाइन में भी वैसा आएगा और ऑफलाइन में भी वैसा ही आएगा। इसके बाद अगर हम बात करते हैं सिलेबस की, तो कई बच्चों के मन में देखो क्वेश्चन ऐसा है, डाउट ऐसा है, कैसा भी आ सकता है, तो मैं हर तरह की बात करने वाला हूं। आप सोचोगे सर कैसी बात कर रहे हो, मतलब ये कौन सा डाउट होता है, तो कई बच्चे अलग अलग तरीके के क्वेश्चन पूछ रहे थे मुझसे। तो सिलेबस की बात करें तो बेटा सिलेबस भी ऑनलाइन की बात कर लो चाहे ऑफलाइन की बात कर लो, बेटा वही आएगा, ऑफलाइन की बात कर लो वही आएगा जो इस एग्जाम में होगा या फिर इस एग्जाम में होगा, कोई भी डिफरेंस नहीं है, पूरा सिलेबस आएगा। और जैसे मैं अकाउंट्स पढ़ाता हूं तो अकाउंटेंसी के अंदर 6 एडिशनल चैप्टर है तो वो भी आएंगे, चाहे ऑनलाइन हो चाहे ऑफलाइन हो, बिजनेस स्टडीज हो, इकोनॉमिक्स हो, फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो, बायोलॉजी हो, हिस्ट्री हो, ज्योग्राफी हो, कुछ भी हो, जो भी आपको एक्स वाई सब्जेक्ट पता है, सबका सिलेबस सेम होने वाला है, ठीक है। लेकिन लास्ट जो पॉइंट है ना, वहां पे आपका दिमाग चलेगा कि हाँ यार ये तो पॉइंट है जिस पर कुछ तो हो सकता है, लेकिन मैं उसके बारे में भी उसकी हकीकत बताऊंगा आपको, और वो है एग्जाम, जो एग्जाम हॉल है उसका एनवायरनमेंट कैसा होगा, ठीक है। क्योंकि देखो ऑनलाइन एग्जाम देते वक्त आपको अलग फीलिंग आएगी, ऑब्वियसली अलग फीलिंग आएगी, और ऑफलाइन एग्जाम देते हुए भी आपको अलग फीलिंग आएगी।
लेकिन अगर मैं बोलूं कि ऑनलाइन एग्जाम के अपने प्रोज एंड कॉन्स हैं और ऑनलाइन एग्जाम के अपने प्रोज एंड कॉन्स हैं, ठीक। अब अगर हम बात करते हैं तो कई लोग बहुत ज्यादा टेक्निकल नहीं होते, ठीक है। जैसे आ, अगर बहुत सारे बच्चों में पूछूं बेटा ऑनलाइन ऑनलाइन एग्जाम चाहोगे या ऑफलाइन होना चाहिए, तो कुछ बच्चे बोलेंगे सर ऑनलाइन बेटर है और कुछ बच्चे बोलेंगे ऑफलाइन बेटर है। तो जो ऑफलाइन वाले स्टूडेंट है उनको थोड़ा माउस वगैरह चलाना, कीबोर्ड चलाना वो ज़्यादा पसंद नहीं है, उन्होंने बचपन से ऑफलाइन एग्जाम दिए तो उनको वो सारी चीज़ें सही लगती हैं। तो मैं आपको ये भी दिखा देता हूँ कि आपको फील कैसा होगा, एनवायरनमेंट कैसा होगा। देखो वो चीज़ अगर हम देखते हैं तो अगर ऑफलाइन की बात करें तो ऑफलाइन में आपको इस तरह की ओएमआर शीट मिल जाएगी और इसको आपको क्या करना है, फिल करना है, ठीक है। इसको आप फिल करोगे एक एक गोले को, जैसे ए आंसर सही लगा तो आपने यहाँ पे ऐसे भर दिया, इसका सी आंसर सही लगा ऐसे भर दिया, ठीक है। तो कई लोग इसको कर पाते हैं, थोड़ा आसान लगता है, कई लोग माउस से क्लिक करते हैं, मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ। अब जैसे ये आपको एक मॉक टेस्ट अड्डा 24/7 का ही ओपन करके दिखा रहा हूं, जो बिल्कुल वैसा ही है जैसा आपका ऑनलाइन एग्जाम होता है, बिल्कुल उसी पैटर्न पे, ठीक है। आपको इंटरफेस भी वैसा ही दिखेगा। तो कमाल की बात है, इसलिए अड्डा 24/7 के मॉक टेस्ट बहुत कमाल के होते हैं, चाहे ऑनलाइन हो चाहे ऑफलाइन हो, ठीक है बेटा। तो ऐसा क्वेश्चन आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पे आपको उसके ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। ये रहा आपका क्वेश्चन, यहाँ पे उसके चार ऑप्शंस हैं, इनमें से आपको एक को क्लिक करना है, ठीक है। Mark as review and next का ऑप्शन आपको मिलेगा। यहाँ पे आपको सेव एंड नेक्स्ट का अगर आप श्योर हैं तो आप सेव और नेक्स्ट कर लोगे, ठीक है। और यहाँ पे आपको बिल्कुल एग्जैक्टली वैसे ही समझाया गया है, जैसे नॉट आंसर्ड होगा तो बेटा रेड कलर का आपको यहाँ पे दिखाई देगा। जैसे हमने इस पे क्लिक करा, इस पे क्लिक करा, तो अभी तक ये नॉट आंसर्ड है। अगर जैसे ही मैं इसका आंसर दे दूंगा, फॉर एग्जाम्पल कुछ भी एग्जाम मैंने ऐसे रैंडमली क्लिक कर लिया ऑप्शन, ठीक है, और उसको सेव एंड नेक्स्ट कर दिया, तो बेटा देखो वो ग्रीन हो गया। तो ये चीज आपको मतलब अवेयरनेस नहीं है, कई बार बच्चों को नहीं पता होता कि ऑनलाइन एग्जाम जो होते हैं उसको लेकर के कि क्या क्लिक करना है, कैसे क्लिक करना है, वो सारी चीजें कई बार बच्चा अवेयर नहीं होता और डर जाता है। तो इन सब चीजों का फर्क पड़ सकता है, लेकिन इसको हम एग्जाम की डिफिकल्टी नहीं बोलेंगे, इसको हम बोलेंगे कि एक बच्चे के अंदर अवेयरनेस कैसी है, एक बच्चे के लिए क्या कंफर्टेबल है, ठीक है। तो इस तरीके के बेटा एग्जाम होंगे आपके। और आई होप मैं आपको एकदम लास्ट वर्ड्स अगर मैं बोलूं क्लियरली कि एग्जाम मुश्किल आएगा या नहीं, बेटा ऑनलाइन और ऑफलाइन के बीच में कोई अंतर नहीं होने वाला। अगर हम डिफिकल्टी ऑफ एग्जाम की बात करते हैं, कुछ भी अंतर नहीं होने वाला। तो अब बात करते हैं सर दोनों ही एग्जाम की बता दो सर मुश्किल आएगा, तो मैं आपको वो भी चीज समझा देता हूं बेटा। देखो बेटा कोई भी एग्जाम होता है ना, बहुत अलग अलग तरह के एग्जाम मैंने भी अपनी लाइफ में दिए, स्कूल के एग्जाम दिए हैं, ठीक है, प्रोफेशनल कोर्सेज के एग्जाम दिए हैं, एंट्रेंस एंट्रेंस जो टेस्ट होते हैं वो दिए हैं। सबके लिए एक ही कहानी है बेटा, तीन तरह के होते हैं, इजी, मॉडरेट और बेटा हार्ड या डिफिकल्ट, जो भी आप बोलो। तीन तरह के ही क्वेश्चन होते हैं।
और हमेशा ये दिखाया जाता है बेटा, हमेशा ये दिखाया जाता है कि जो इजी होते हैं और जो हार्ड होते हैं वो भी एग्जाम में आते हैं, लेकिन सारा पेपर इजी नहीं हो सकता, इसलिए सारे इजी क्वेश्चंस नहीं होंगे, सारे के सारे डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं होंगे, देख के दिमाग खराब हो जाएगा। एक बच्चे को मैं, मैं ऑनलाइन पढ़ा रहा था, एक बच्चे ने बोला सर डिपेंड करता है हमने कितना पढ़ा उसके बेसिस पे हार्ड और इजी होता है। बिल्कुल बात सही बोली है बेटा, ये सबसे बड़ा फैक्टर है कि आपने कितने अच्छे से तैयारी करी है, आपने कितने क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लिया एग्जाम हॉल में जाने से पहले, आपने कितनी बार मॉक टेस्ट दिए हैं। ये बेटा बहुत बड़ा साइकोलॉजिकल फैक्टर है, क्योंकि जितनी बार आप एग्जाम देते हैं ना उतना एग्जाम को लेकर के आप कंफर्टेबल होने लग जाते हैं। पहली बार अगर आप कहीं घूमने जाएंगे तो आप देखोगे यार मैं कहीं गलत गली में तो नहीं मुड़ गया, गलत मैंने टर्न तो नहीं ले लिया, राइट मुड़ना था लेफ्ट तो नहीं मुड़ गया, वहां पे आपको बहुत ज्यादा दिक्कत हो सकती है। लेकिन आप एक रास्ते पर रोज चल रहे हैं, रोज चल रहे हैं, तो बेटा वो चीज आपके लिए आसान हो जाती है। तो इसी तरह से कोई भी एग्जाम अगर आपको देना है तो वहां पर आपको बेटा एग्जाम से पहले वैसा ही एग्जाम पैटर्न आपको बार बार फॉलो करना होगा, और वो मॉक टेस्ट होते हैं। तो अगर आप मॉक टेस्ट नहीं दे रहे तो आप इस टाइम डिफिकल्टी में हैं, और अपने एग्जाम की डिफिकल्टी लेवल को, चाहे वो ऑनलाइन हो चाहे वो ऑफलाइन हो, उसको आपको कम करना है तो आपको मॉक टेस्ट लगाने हैं। ये लास्ट टाइम जो चल रहा है वो मॉक टेस्ट का टाइम है, ठीक है। तो ये चीज है। और मॉडरेट क्वेश्चंस के बारे में मैं आपको बोल दूं, सबसे ज्यादा मॉडरेट क्वेश्चंस आते हैं। अब मॉडरेट क्वेश्चन होते तो आसान है, लेकिन डिपेंड करता है आपने पढ़ा है या नहीं पढ़ा है, ठीक है। तो कोई भी बच्चा ऐसा नहीं जो एक भी क्वेश्चन सही ना कर सके, कोई भी ऐसा बच्चा नहीं जिसको डिफिकल्टी थोड़ी सी भी फील ना हो, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ डिफिकल्ट होगा। हाँ, अगर कोई बच्चा एकदम जबरदस्त तरीके से तैयार हो चुका है तो बेटा वो हर तरह के क्वेश्चन को करके आएगा, ठीक है। तो इसीलिए बेटा अगर आपको लगता है कि मेरी तैयारी अभी भी नहीं है तो आप हमारे साथ भी जुड़ सकते हैं Adda247 ऐप डाउनलोड करके, ठीक है। Adda247 ऐप डाउनलोड कर सकते हैं आप, ठीक है। या फिर आप गूगल पे जाकर सर्च करेंगे Adda twenty four seven dot com, यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे दिखाई देगा इस तरह का इंटरफेस। यहाँ पे आपको ऑल कोर्सेज पे क्लिक करना है, यूजी पीजी एंट्रेंस एग्जाम पे क्लिक करना है, CUET ug पे क्लिक करना है, CUET कॉमर्स पे जाना है या साइंस पे जाना है, आर्ट्स पे जाना है, जो भी आप, जो भी आपकी स्ट्रीम है, ठीक है। और यहाँ पे आपको प्रतिज्ञा 2.0 बैच दिख रहा है जो आपको 30 दिन के अंदर एक स्ट्रक्चर्ड वे में पढ़ाने वाला है। भाई यहाँ पे अगर आप जो बच्चा ज्वाइन कर लेता है उसको यहाँ पे कंसेप्ट भी क्लैरिटी मिलेगी। बेटे क्रैश कोर्स है, इंडिया का सबसे बड़ा नंबर वन जो क्रैश कोर्स है वो ये है, क्योंकि 2023 में भी सबसे ज्यादा बच्चों ने यहीं पे एनरोल किया था और हमारे रिजल्ट आप तक पहुंचे ही हैं, जानते ही हैं आप लोग। सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म सब्सक्राइबर बेस के हिसाब से भी कर लो, चाहे रिजल्ट के बारे में बोल लो। तो बेटा आपको क्या करना है बेटा, यहां पर आप क्लिक करेंगे और आपको <clears throat> प्रैक्टिस भी बराबर कराई जाएगी। यहाँ पे तीनों चीजें हैं बेटा, तीनों चीजें इस बैच के अंदर। आपका कोर्स सिलेबस का कंप्लीट होगा, क्रैश कोर्स एकदम फास्ट रिवीजन होने वाला है, फिर आपकी प्रैक्टिस होंगी, उसके बाद मॉक टेस्ट भी हम ही लगवा देंगे, ठीक है। तो आपको कुछ मॉक टेस्ट भी हम लगवा के देंगे। आपको जो भी प्राइस दिख रहा है उसकी टेंशन मत लो। आपको क्या क्लिक करना है बेटा, आपको यहाँ पे कोड पूछा है तो आपको कोड लगाना वाई डबल फाइव जीरो, ठीक है। क्या लगाना बेटा, वाई डबल फाइव जीरो। और यहाँ पे आप जैसे ही अप्लाई करेंगे तो बेटा ये जो प्राइस है वो और कम हो जाएगा और लगभग आठ सौ तेईस रुपए का डिस्काउंट आपको मिल जाएगा।
three two nine three. और बेटा यहाँ पे सेवनटीन परसेंट डिस्काउंट होता है, लेकिन अभी ठीक है, अभी डिस्काउंट चला है ट्वेंटी परसेंट का, तो अभी जाकर के बेटा इस ऑफर को अवेल कर लीजिए, आपको बहुत फायदा होगा। और जो बच्चे तैयार हो चुके हैं, ठीक है, मैं हर तरह के स्टूडेंट की बात करूंगा, जो बच्चे तैयार हो चुके हैं, फॉर एग्जाम्पल अगर साइंस के स्टूडेंट को बता देता हूं, साइंस का अगर ओपन हम करते हैं यहाँ पे, तो बेटा वो मॉक टेस्ट जरूर लगाएं, जो मैं आपको बता रहा हूं मॉक टेस्ट के लिए। तो इस प्रकार की कोई हाइब्रिड किट है बेटा, ये एक हाइब्रिड किट है जो आपके घर तक पहुंचेगी। मैंने बोला ना ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों तैयारी हम करवा देंगे। तो हाइब्रिड किट है जिसके अंदर आपको सत्तर ऑफलाइन टेस्ट मिलेंगे, एक सौ बीस ऑनलाइन टेस्ट मिलेंगे और आपको ओएमआर शीट भी मिलेगी जिसको, जिसके ऊपर आप प्रैक्टिस कर सकते हो, बिल्कुल वैसा ही फील लोगे, ठीक है। तो जितनी बार उन रास्तों से होकर गुजरोगे वो रास्ते आपके पहचान के हो जाएंगे, वो रास्तों पे आप कंफर्टेबल हो जाएंगे। सेम ऐसे ही जितनी बार आप ऑनलाइन और ऑफलाइन टेस्ट बार बार दोगे, बार बार दोगे, आपको फील हो जाएगा कि अब भाई मैं एग्जाम हॉल में जाऊंगा तो मेरे लिए कुछ नया नहीं है, इतने क्वेश्चन करके जाने हैं, इतने सारे क्वेश्चन करके जाने हैं जो भाई इससे हटके कुछ आ ही ना सके। और कॉमर्स अड्डा, CUET Adda247 चैनल जो है वो आपको इसी तरीके से सर्व कर भी रहा है सारी चीजें, ठीक है। तो ये सारी चीजें आपके बहुत काम आएंगी। और अगर किसी बच्चों को अभी भी नीड है बुक्स वगैरह की, तो भाई बुक्स भी अवेलेबल है, ठीक है, बुक्स भी सारी अवेलेबल है और चैप्टर वाइज टेस्ट है, सब सब कुछ अवेलेबल है। कोड आपको याद रखना है बेटा, जिससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। और वो कोड क्या है? वो कोड है बेटा वाई डबल फाइव जीरो, ठीक है। अभी जो भी आप पैसा देंगे कहीं पे भी लगाएंगे वो आपकी इन्वेस्टमेंट है, खर्चा नहीं है, ठीक है। तो जरूर जुड़े अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन, इंडिया का सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म जो आपको श्योर शॉट गारंटी देता है अगर आप मेहनत करते हैं तो आपके ड्रीम कॉलेज तक पहुंचाने की, ठीक है। ये तीस दिन एक सेकंड भी वेस्ट नहीं करना है। ऑल द बेस्ट, मिलते हैं आपसे प्रतिज्ञा टू पॉइंट ओ बैच में। Bye bye.